नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे बढ़ रही होगी। आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है कि जब मां काली आपसे प्रसन्न होती है या अपने भक्तों को मां काली इन तीन चार चीजों को जरूर उजागर करती हैं, सामने लाती हैं इस सच को। सबसे पहले हम जानते हैं माता काली कौन है। मां काली, कालिका, महाकाली, दक्षिण काली, भद्रकाली, इन कई नामों से ये जानी जाती है। और हिंदी धर्म की, हिंदू हमारे धर्म की एक प्रमुख देवी हैं जिन्हें विध्वंस की देवी के नाम से जाना जाता है। इन्हें तामसिक देवी के रूप में पूजा जाता है। वे मृत्यु, काल और परिवर्तन की देवी हैं। यह सुंदर रूप वाली आदि शक्ति दुर्गा माता का विकराल और भयप्रद रूप है, जिसकी उत्पत्ति असुरों के संहार के लिए हुई थी और इनको विशेषता बंगाल, उड़ीसा और असम में पूजा जाता है। आप सभी लोगों ने इनका मंत्र सुना होगा, ओम जयंती मंगला काली भद्र काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते। मां काली की उत्पत्ति धर्म की रक्षा और पापियों राक्षसों का विनाश करने के लिए हुई थी। मां दुर्गा के नौ रूप हैं और दस महाविद्याएं हैं। भगवान भोलेनाथ जो महाकाल हैं, उनकी ये पत्नी है। इन्हें मां काली, मां पार्वती और मां सीता का रौद्र या क्रोधित रूप माना गया है। कई कई जगहों में आप देखेंगे किसी में ये सौम्य होती हैं, किसी में ये रुद्र होती हैं, किसी में ये जीव निकाली रहती हैं। इनके क्रोध को शांत करने के लिए जब भगवान शिव इनके चरणों में लेट गए थे और जैसे ही माता रानी ने अपना पैर भगवान भोलेनाथ के सीने पर रखा और भगवान भोलेनाथ उसी रूप में आए, तब उन्हें एहसास हुआ कि ये तो मेरे पता पति परमेश्वर हैं, मेरे परम ब्रह्म, मेरे स्वामी हैं, तो उनकी जीभ निकल गई। मां काली को आप आसानी से पूजा अर्चना करके भोग तरीके से भोग लगा के गुड़ प्रसाद के रूप में दे के प्रसन्न कर सकते हैं।
जो भी लोग माँ काली की पूजा अर्चना sadhna करना चाहते हैं, इस वीडियो को जरा ध्यान से सुनिएगा। जो सच है मैं उसी को ही बताऊंगा, बाकी आप माने या ना माने वो आपके ऊपर है। सबसे पहले तो माता काली की पूजा कभी भी अपने घर में नहीं होती है। इनकी पूजा आप इनके मंदिर में करें ज्यादा अच्छा है। अगर आप अपने घर में करना भी चाहते हैं तो माँ काली का सौम्य रूप जो होता है उसकी पूजा करें, यही सबसे बढ़िया होता है। दूसरी बात है, माँ महाकाली विध्वंस की देवी है, ममतामयी है, इसमें कोई शक नहीं है। माँ है, जगदम्बा है, लेकिन ये तब तक आपके लिए माँ है जब तक आपका तत्व देवता का है। अगर आप एक साधक हैं और आपने कुछ संकल्प लिया है पूजा अर्चना sadhna करने का, और उसके बाद भी अगर आप मांस मदिरा इन सब चीजों का सेवन कर रहे हैं, कुकर्म कर रहे हैं, लोगों को सता रहे हैं, तब आपकी प्रकृति एक असुर की हो गई, तो ऐसे में आपका विनाश भी निश्चित है। क्योंकि जिस तत्व की उत्पत्ति जिस तत्व के लिए हुई थी, अब आप वो बन चुके हैं। अगर आप नॉर्मल भी भोग लगाते हैं, आपकी प्रकृति सही है, आपका आचरण सही है, तो थोड़ी बहुत गलतियां भी होंगी तो माँ उसे नजरअंदाज कर देंगी, क्योंकि वो माँ है, ठीक है, वो माँ है। लेकिन जब आप राक्षस बन जाते हो और अति करने लग जाते हो और आपका आचरण सही नहीं है, तो फिर माँ माँ नहीं रहेंगी, वो आपका तुरंत भक्षण करने के लिए तैयार हो जाएगी। और इसी कारणवश कई लोग माता रानी की पूजा करते हैं, उनसे गलत काम करा देते हैं। यही नहीं कि मैं साधक की बात कर रहा हूं, मैं तांत्रिकों की बात भी कर रहा हूं। किसी से पैसे लिए और माता काली को मंत्रों के द्वारा विवश करके भेज दिया किसी को मारने के लिए। तो आपने चंद पैसों के लिए जो कुकर्म किया, आज तो चलो कर दिया, क्योंकि जो माँ होती है या कोई भी देवी देवता होते हैं उस मंत्र के अधीन होते हैं, लेकिन बाद में इसका आपको खामियाजा भुगतना पड़ता। माँ काली करुणामयी है। अगर इस संसार में कोई समय के ऊपर रूल्ड करते हैं तो वो दो ही लोग हैं, एक है महाकाल और दूसरे हैं महाकाली, यानी महाकाल की महाकाली आदि शक्ति है। माँ महाकाली तारा के रूप में भी बिल्कुल महाकाली जैसी ही दिखती है, नीला उनका शरीर हो जाता है। आप सभी लोगों ने ये कथा सुनी होगी, जब हलाहल विष निकला था उस समय भगवान भोलेनाथ के कंठ में हलाहल विष अनियंत्रित हो रहा था, तब माता काली ने ही हाथ रखा था, वो तारा के रूप में तो नीली पड़ गई थी। माँ काली शमशान में भी पूजी जाती है, क्योंकि शमशान की देवी कहलाती है।
माँ काली जितनी विकराल हैं उतनी ही अपने भक्तों पे असीम कृपा करती हैं और जो भी भक्त सच्चे मन से माँ महाकाली की पूजा करता है उसका इस ब्रह्मांड में कोई पैदा नहीं हुआ जो बाल विवाह का कर पाए। आपको निश्चिंत हो जाना है और किसी भी प्रकार का तंत्र जादू टोना काम नहीं करेगा। समय से भी परे हैं, स्वयं यमराज भी कुछ नहीं कर सकता है। जब जब किसी भी भगवान की पूजा अर्चना sadhna तंत्र में होती है तब तब माँ काली उनके साथ चलती हैं। ये कंफर्म है, चाहे वो महाकाल की पूजा हो चाहे वो hanuman जी की पूजा हो। जो बड़े से बड़ा साधक होगा, सबसे बड़ा साधक, वो निश्चित ही महाकाली का साधक होगा। और तंत्र में जब भी सबसे पहले नाम लिया जाता है तो तंत्र शास्त्र में सबसे पहले वाम मार्गी में माँ काली का ही नाम आता है, फिर भैरव का नाम आता है, फिर bajrangbali का नाम आता है, दक्षिणमुखी। ठीक है, तो माँ काली की पूजा आप कैसे करेंगे? आप तामसिक करें, वैदिक करें, वो आपके ऊपर है। किस तरीके से करना वो मैंने बता दिया। अब आप सच्चे भक्त जब इनके बन जाते हैं तो कुछ चीजों का ये आपके शरीर से विध्वंस करती हैं, विनाश करती हैं, क्योंकि विनाश की देवी है, विध्वंस की देवी है। तो सबसे पहले क्या चीजें करेंगी? अच्छे लोग जो होंगे उनसे आपको जोड़ेगी, बुरे लोगों से हटाएगी, क्योंकि ये आपको हमेशा निगेटिव एनर्जी से बचाती है। दूसरी बात है, ये आपको सत्य से रूबरू कराएंगी। जो चीजें होंगी, अच्छी चीजें आपके सामने आएंगी, बुरी चीजें फटाफट आपके सामने आएंगी, दिखने लग जाएंगी, आप खुद ही दूर होते चले जाओगे। आपके अंदर करुणापन आ जाएगा, चीजों के प्रति आपको परोपकार की भावना होगी, हृदय आपका भाव विभोर हो जाएगा, आप लोगों के बारे में सोचना स्टार्ट कर देंगे, करुणा आपके अंदर आ जाएगी, यानी किसी दूसरे को देखकर आपके अंदर एक दया का भाव आएगा। और सबसे बड़ा चौथा पॉइंट है कि आप अध्यात्म से जुड़ेंगे, आप सभी भगवान को एक समझेंगे, किसी भी भगवान को नीचा नहीं दिखाएंगे, कोसेंगे नहीं। आजकल बहुत चलता है, मैं देखता हूं, जैसे ही कोई रील आई है उसमें किसी ने नारायण भगवान के बारे में बोला तो दूसरा इंसान तुरंत ही comment करेगा शिव भगवान से बड़ा कोई नहीं है। ये बहुत चल रहा है आजकल। कृपया इस तरीके के डिबेट भरी चीजें मत करें। ईश्वर एक ही है। जिस दिन आपको ये समझ में आएगा उस दिन ही आप एक सच्चे साधक बनेंगे। तो ईश्वर एक ही है, परम ब्रह्म एक ही है, एक ही ओंकार है, एक ही वो ओम है, एक ही पंच तत्व में सारी चीजें विलीन हो जाती हैं। तो प्लीज ऐसी गलतियां मत करिए। माँ महाकाली की अगर आप पूजा करते हैं तो हमेशा सौम्य रूप की पूजा करें, माँ के उस रूप की माँ के रूप में पूजा करें।
रुद्र रूप में किसी भी भगवान की पूजा अर्चना नहीं की जाती है, ये गलत होता है। जब भी आप रुद्र रूप में किसी की पूजा करना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक तरीका होता है। सुनसान जगह में अलग हटके सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए सभी प्रकार से पूजा का पालन विधि के द्वारा किया जाता है, तब ये साधनाएं रुद्र रूप में तंत्र में आ जाती है। उस समय में साफ सफाई का विशेष महत्व लगता है, भोग चढ़ावे भी बदल जाते हैं। आशा करता हूं इस वीडियो से आपने कुछ सीखा होगा। अगर आपने कुछ सीखा है तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। जो लोग मेरे साथ पहले से जुड़े हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे भी आपका यूं ही प्यार बना रहे। अभी के लिए मुझे इजाजत दीजिए। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।